जिनियस शिक्षा यूटूब चानल पर आपका स्वागत है फ्रेंड्स आज के इस क्लास में हम एक बहुत ही बनिया मज़दार और इंट्रेस्टिंग हिंदी स्टोरी के माध्यम से आपको हिंदी पढ़ने का प्रैक्टिस कराएंगी तो चलिए बिना देर की होए आज के इस क्लास को हम शुरू करते हैं क्लास को सुरू करने से पहले आज के इस क्लास को कर दिजे लाइक क्योंकि आप जो है बाद में भूल याते हैं और आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आकों को ओन कर लिजे तो चलिए यहाँ पे हम शुरू करते हैं तो इंट्रेस्टिंग स्टोरी का नाम है मिट्टी का दिल आप जो है ना क्लास को लाश्ट तक देखिएगा और परतेक वर्ड्स को ध्यान से तक कि इसमें जो मात्रा लगा है न वो आपको भाचान आ जाए और कौन सा वर्ड किस तरह से लिखा है ये भी आपको समझ में आ जाए तक कि पढ़ने के साथ साथ आपको हिंदी लिखने का भी ब्रैक्टिस हो जाए और हाँ ध्यान रखिएगा पहले आपको खुद से पढ पढ़िए उसके बाद हम पढ़ेंगे तब उसके बाद आपको मिलाना है तो पढ़िए तो यहाँ पे देखिए पंकच एक गुसैल लड़का था वह छोटी छोटी बात पर नराज हो जाता और दुसरों से जगडा कर बैठता उसकी इसी आदत की वजह से उसके अधिक दोस्त भी ना थे पंकच के माता पीता और सागे संबंधी उसे अपना स्वभाव बदलने के लिये बहुत समझाते पर इन बातो का उस पर कोई असर नहीं होता एक दिन पंकज के माता पीता को शाहर के करीब ही किसी गाउं में रहने वाले एक सन्यासी बाबा का पता चला जो अजीबों गरीब तरीकों से लोगों की समस्याएं दूर किया करता था अगले दिन सुबह सुबह वे पंकज को बाबा के पास ले गए बाबा बोले जाओ और चिकिनी मिट्टी के दो धेर तयार करो पंकज को ये बात कुछ अजीब लगी लेकिन माता पीता के डर से वह ऐसा करने को तयार हो गया कुछ ही देर में उसने धेर तयार कर लिया बाबा बोले अब इन दोनों धेरो से दो दिल तयार करो पंकज ने जल्द ही मिट्टी के दो हार्ट शेप तयार कर लिये और जुजलाते हुए बोला हो गया बाबा क्या अब मैं अपने घर जा सकता हूं बाबा ने उसे इशारे से मना किया और मुस्कुरा कर बोले अब इन में से एक को कुमहार के पास लेकर जाओ और कहो कि ओ इससे भट्टी में डाल कर पका दे पंकज को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि बाबा करना क्या चाहते हैं पर अभी उनकी बात मानने के अलावा उसके पास कोई चारा न था दो तीन घंटे बाद पंकज यह काम कर के लोटा यह लो रंग और अब इस दिल को रंग कर मेरे पास ले आओ आखिर आप मुझे से कराना क्या चाहते हैं इन सब बेकार के तोटको से मेरा गुस्सा कम नहीं हो रहा बलकी बढ़ रहा है पंकज बढ़ बढ़ा ने लगा बाबा बोले बस पुत्र यहीं आखिरी काम है पंकज ने चैन की सांस ली और भटी में पके उस दिल को लाल रंग से रंग ने लगा रंगे जाने के बाद वह बढ़ा ही आकरशक लग रहा था पंकज भी अब कहीं न कहीं अपनी मेहनत से खुश था और मन ही मन सोच रहा था कि ओ इससे ले जाकर अपने रूम में लगाएगा वह अपनी इस कृती को बड़े गर्व के सांथ बाबा के सामने लेकर पहुचा पहली बार उससे लग रहा था कि शायद बाबा ने उससे जो जो कराया थीक ही कराया और इसकी वजह से वह गुस्सा करना छोड देगा तो हो गया तुम्हारा काम पूरा बाबा ने पूछा जी हाँ देखिये न मैंने खुद इससे लाल रंग से रंगा है पंकज उत्साहित होते हुए बोला ठीक है बेटा ये लो हथोड़ा और मारो इस दिल पर बाबा ने आदेश दिया ये क्या कह रहे हैं आप मैंने इतनी मेहनत से इसे तैयार किया है और आप इसे तोडने को कह रहे हैं पंकज ने विरोध किया इस बार बाबा गंभीर होते हुए बोले मैंने कहा न मारो हथोड़ा पंकज ने तेजी से हथोड़ा अपने हाथ में लिये और गुसे से दिल पर वार किया जिस दिल को बनाने में पंकज ने आज दिन भर काम किया था एक जटके में उस दिल के तुकड़े हो गए देखिये क्या किया आपने मेरी सारी मेहनत बरबाद कर दी बाबा ने पंकज की इस बात पर ध्यान न देते हुए हुए अपने थैले में रखा मिट्टी का दुसरा दिल निकाला और बोले चिकनी मिट्टी का यह दुसरा दिल भी तुम्हारा ही तैयार किया हुआ है मैं इसे यहां जमीन पर रखता हुँ लो अब इस पर भी अपना जोर लगाओ पंकज ने फोरन हतोडा उठाया और दे मारा उस दिल पर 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 नर्म होने के कारण इस दिल का कुछ खास नहीं बिगडा बस उस पर हतोडे का एक निशान भर उभर गया अब आप खोश हैं आखिर ये सब कराने का क्या मतलब था मैं जा रहा हूं यहां से पंकज यह कह कर आगे बढ़ गया ठहरो पुत्र बाबा ने पंकज को समझाते हुए कहा जिस दिल पर तुमने आज दिन भर मेहनत की ओ कोई मामुली दिल नहीं था दर असल ओ तुम्हारे असल दिल का ही एक रूप था तुम भी क्रोध की भटी में अपने दिल को जला रहे हो उससे कठोर बना रहे हो ना समझी के कारण तुम्हें ऐसा करना ताकत का एहसास दिलाता है तुम्हें लगता है की ऐसा करने से तुम मजबूत दीख रहे हो मजबूत बन रहे हो लेकिन जब उस हतोडे की तरह जिन्दगी तुम्हें पर एक भी वार करेगी तब तुम संभल नहीं पाओगे और उस कठोर दिल की तरह तुम्हारा भी दिल चकनाचूर हो जाएगा समय है संभल जाओ इस दुसरे दिल की तरह विनम्र बनो देखो इस पर तुम्हारे वार का असर तो हुआ है पर ये तूट कर बिखरा नहीं ये आसानी से अपने पहले रूप में आ सकता है ये समझता है कि दुख दर्द जीवन का एक हिसा है और उनकी वजा से तूटता नहीं बल की उनहें अपने अंदर सोख लेता है जाओ छमाशिल बनो प्रेम करो और अपने दिल को कठोर नहीं विनम्र बनाओ पंकज बाबा को एक टक देखता रह गया वह समझ चूका था कि अब उससे कैसा व्यावहार करना है तो फ्रेंट्स आज के इस हिंदी रीडिंग प्रेक्टिस के क्लास में वस इतना ही आज का स्टोरी आपको कैसा लगा है प्लीज हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आज के इस class को like करके अपने सावी friends को share कर दिजे ताकि वभी घड़ पर असानी से इस class के माध्यम से Hindi reading practice करते रहें जाहिन फिर मिलते हैं next Hindi reading practice class में एक new story के साथ